हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है आप सब लोगों का UPSC With Payal Gupta में। लास्ट सेशन में हमने ब्रिटिशर्स की एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी देखी थी। हमने देखा था कि दो तरीके से ब्रिटिशर्स भारत को जीत रहे थे, एक तो वॉर के माध्यम से और दूसरा अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज़ का यूज़ करके। हमने इसके अंदर डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स समझा था, हमने इसके अंदर रिंग ऑफ फेंस पॉलिसी समझी थी, ठीक है, हम लोगों ने इसके अंदर सब्सिडरी अलायंस समझा था। ये तीन टॉपिक्स हम लोगों ने कवर किए थे। आज के सेशन में हम देखेंगे कि किस तरीके से इन्होंने एंग्लो बर, Anglo Burmese war होती है किस तरीके से, यानी म्यांमार पे कैसे इन्होंने कब्जा किया, किस तरीके से इन लोगों ने नेपाल पे कब्जा किया और अफगानिस्तान से भी इन्होंने जो लड़ाई की थी, जो हम ऑलरेडी कर चुके हैं एंग्लो अफगान वॉर, पहले ही अफगानिस्तान और सिंध को मैं कवर कर चुकी हूँ, तो आप लोग वो वीडियो ज़रूर देखना, conquest of Sindh and conquest of Afghan. तो मैं आज की क्लास में आपको ये डिस्कस करूँगी कि ये नेपाल, म्यांमार या अफगानिस्तान के ऊपर अटैक इन्होंने क्यों किया, ठीक है, उसके ऊपर हमारा फोकस रहेगा। मैं बिल्कुल लेमैन टर्म्स में आपको समझाने की कोशिश करूंगी। हो सकता है स्पेक्ट्रम के अंदर ये सब चीज़ें आपको ना मिले, लेकिन अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए मैंने अपने नोट्स यहाँ पे इंक्लूड कर दिए हैं। इसके बाद आप स्पेक्ट्रम पढ़ेंगे तो आपको काफ़ी ईजी लगेगी। अब देखो, जो नेपाल, बर्मा या अफगानिस्तान का जो एनिक्सेशन हो रहा था वो क्यों हो रहा था, वजह क्या थी। एक तो आपको पता है ये समय ना, मतलब ये समय चल रहा है 1813 के बाद का। 1813 के बाद नेपाल बर्मा के ऊपर एनिक्सेशन हुआ है ब्रिटिशर्स का। 1813 में ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्या हुआ कि इन्होंने नेपाल और बर्मा की तरफ मूव किया। देखो 1813 का जो एक्ट आया था, चार्टर एक्ट 1813 का आया था, आप लोगों को पता होगा, आपने पॉलिटी में पढ़ा है, मैंने खुद ने पॉलिटी में पढ़ा है आप लोगों को। मैंने आपको ये बताया था कि इन लोगों की मोनोपोली खत्म हो गई थी। 1813 में मोनोपोली खत्म हो गई थी, यानी अब इंग्लैंड से और भी बहुत सारी इंडस्ट्रीज और भी बहुत सारे फैक्ट्री ओनर्स इंडिया के अंदर आके ट्रेड कर सकते थे। इन लोगों का कंपटीशन बढ़ गया और सिर्फ इनकी मोनोपोली कहाँ रह गई थी, चाइना के साथ और चाय के ट्रेड में। ये दो मोनोपोली इनकी रह गई थी जहाँ पे सिर्फ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी काम करेगी, बाकी जितने भी क्षेत्र थे सब जगह दूसरी इंडस्ट्री भी काम कर सकती थी। तो यानी इनका जो रेवेन्यू हो रहा था, अब उस रेवेन्यू के अंदर कंपटीशन हो गया और भी बहुत सारे लोग अब उसी रेवेन्यू के लिए लड़ेंगे, तो इन लोगों का जो रेवेन्यू मिलना था वो कम हो गया। दूसरा, इन्होंने जितनी भी जगह ऑक्यूपाई की थी, जितना भी जगह जीता था, वो सारी जगह ब्रिटिश क्राउन ने अपने नाम लिखवा ली थी। ब्रिटिश क्राउन ने अपने नाम लिखवा ली थी। एक तो ट्रेड का रेवेन्यू कम हो गया, ठीक है, ट्रेड का रेवेन्यू कम हो गया। पहले इस मार्केट के ऊपर केवल ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का दबदबा था। मान लो ये पूरी मार्केट है, इस पूरी मार्केट पे केवल ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का दबदबा है, लेकिन यहाँ पे अब X Y Z A B C नाम की बहुत सारी कंपनीज आ रही हैं। अब इनको और बड़ी मार्केट चाहिए थी, ठीक है, जहां से इनका ट्रेड रेवेन्यू बना रहे। दूसरा, जो इनका लैंड से रेवेन्यू आता था वो भी कम हो गया, क्योंकि एक तो महारानी का ऑर्डर था, इनकी क्वीन का ऑर्डर था कि आप लोग अब और लैंड को ऑक्यूपाई नहीं करोगे, और दूसरा ये ऑर्डर था कि जितनी भी जगह आपने ली है वो सब क्राउन के नाम पे होगी, यानी अकेले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी उस रेवेन्यू को यूज नहीं करेगी। तो इस तरीके से इनको जो पैसे मिल रहे थे वो पैसे अब इनके पास कम होने लगे थे। तो अब इनको बड़ी मार्केट्स चाहिए थी कि हम अपना सामान किस तरीके से डाइवर्सिफाई कर सकते हैं, कौन कौन से ऐसी ट्रेड्स हैं जिसमें हम और, पहले सिर्फ ऐसी चीज़ें थी कि स्पाइसेस वगैरह में ये ट्रेड कर रहे हैं, लेकिन अब इनको टिम्बर भी चाहिए था, इनको ओपियम भी चाहिए था, इनको बहुत सारी और ऐसे गुड्स चाहिए थे जिनमें ट्रेड कर सके और अपना रेवेन्यू इन्हेंस कर सके। तो देखते हैं एक एक करके पॉइंट्स को। 1813 बाद के, 1813 के बाद नेपाल और बर्मा का एनिक्सेशन होता है। क्यों? क्योंकि ट्रेड रेवेन्यू जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का वो डिक्लाइन हो गया। मैंने आपको पहले ही बताया कि क्या हो रहा था कि इनकी मोनोपोली खत्म हो गई थी 1813 के बाद, 1813 के चार्टर एक्ट से, और अब इन लोगों का ट्रेड रेवेन्यू कम होने लगा था। दूसरी तरफ ब्रिटेन का यानी ब्रिटिश इंडिया का और चाइना का आपस में बहुत अच्छा एक मैसिव ट्रेड चल रहा था और ये बार्टर सिस्टम था। बार्टर सिस्टम मैंने इकोनॉमी में आपको समझाया है कि चीज़ के बदले चीज़, एक कमोडिटी हम उन्हें देंगे, वो एक कमोडिटी सामने वाला हमें देगा। तो चाइना ब्रिटिशर्स को चाय दे रहा था और ब्रिटिशर्स चाइना को सिल्वर, ओपियम, स्पाइसेस, टिम्बर ये सब दे रहे थे। ब्रिटिशर्स का क्या जाता था? कुछ नहीं, हमारे भारत का ओपियम, भारत का सिल्वर, भारत के स्पाइसेस, भारत के टिम्बर चाइना को भेज रहे हैं और चाइना से सस्ती सस्ती चाय में व्यापार कर रहे हैं और ये चाय से ये बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहे थे। तो इस तरीके से इनको बार्टर सिस्टम के अंदर काफ़ी मुनाफा हो रहा था। सिल्वर इनको कहाँ से मिलता था? बंगाल की ट्रेजरी से मिलता था। लेकिन जब बंगाल की ट्रेजरी से, बंगाल की तिजोरी से सारा सिल्वर वैनिश हो गया, सारा सिल्वर जब खत्म हो गया, तो अब इन्होंने अपनी कम्युनिटी को डाइवर्सिफाई किया कि हम चाइना में और किन किन चीज़ों से व्यापार कर सकते हैं। तो इन्होंने देखा चाइना के साथ हम ओपियम के बदले चाय को बदल सकते हैं और स्पाइसेस के बदले चाय को बदल सकते हैं। तो इन्होंने देखा स्पाइसेस मैं और कहाँ कहाँ से ला सकता हूँ, क्योंकि इंडिया के अंदर और लोग भी आ गए थे स्पाइसेस को खरीदने के लिए, क्योंकि मोनोपोली खत्म हो गई थी ना। तो इन्होंने देखा स्पाइसेस मैं म्यांमार से ला सकता हूँ, मैं फिलीपींस से ला सकता हूँ, मैं मलेशिया से ला सकता हूँ, वहाँ पे स्पाइसेस बहुत अच्छी होती है। फिर इन्होंने देखा ओपियम में व्यापार अगर मैं करूं तो मैं ओपियम की कहाँ पे अच्छी ग्रोथ देख सकता हूं कि मैं वहां से ओपियम खरीद लूं। तो इन्होंने देखा अफगानिस्तान एक ऐसा रीजन है जहां पे ओपियम की अच्छी ग्रोथ होती है, और ये देखा टिम्बर की जो अबंडेंस है वो म्यांमार के अंदर बहुत अच्छी है। तो इन्होंने इन तीन क्षेत्रों के को ऑक्यूपाई करने की कोशिश की, म्यांमार, अफगानिस्तान और चाइना और नेपाल। नेपाल क्यों? अब स्ट्रेटेजिक रीजन देखते हैं। ये हम लोगों ने इनके कमर्शियल रीजंस देख लिए। अब हम देखेंगे स्ट्रेटेजिक रीजंस कौन कौन से हैं कि ये लोग ये लड़ाई करेंगे, इन एरियाज को ऑक्यूपाई करेंगे। स्ट्रेटेजिक रीजन ये थे, जो नेपाल था, ऐसे है आपका ये इंडिया है, यहाँ चाइना है, तो बीच में नेपाल पड़ता है। नेपाल जो है एक बफर जोन की तरह काम कर रहा था, इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा था।
चाइना अगर भारत पे कभी अटैक करेगा तो बीच में नेपाल जो है एक बफर जोन की तरह काम करेगा, इसलिए नेपाल का अनिक्सेशन जरूरी था ताकि चाइना कभी भी भारत के ऊपर डायरेक्ट अटैक ना कर सके, बीच में नेपाल एक शॉक एब्जॉर्बर कंट्री की तरह काम कर सके। तीसरा इनका खौफ था रशियन की तिलसित ट्रीटी 1807 की, जो नेपोलियन का डर इनको सता रहा था कि अफगानिस्तान के रास्ते से नेपोलियन आएगा और हमारे साथ भारत में आके लड़ाई करेगा। तो ये अफगानिस्तान को कैप्चर करना चाहते थे कि वहां पे हम अपनी आर्मी खड़ी कर दें और जो रशियंस हैं वो इंडिया के अंदर ना आ सके। और क्या वजह थी म्यांमार को कैप्चर करने की? देखो मैं तीनों की कॉमन वजह बता रही हूँ, ठीक है। मैं तीनों ही एरियाज को, बर्मा को यानी म्यांमार को और आपका नेपाल को और अफगानिस्तान को, तीनों की ही वजह मैं कॉमन करके मिक्स करके बता रही हूँ। अब देखो जो सुमात्रा एक जगह थी, सुमात्रा आइलैंड, और इधर था मलेशिया। सुमात्रा के ऊपर डच लोग बैठे हैं और मलेशिया में ब्रिटिशर्स थे। ब्रिटिशर्स को ये लगता था, और ये बीच में जो मैंने ब्लू वाला कवर किया है ये है Malacca strait, strait of Malacca. Britishers को ये लगता था इस रीजन में अगर हमारी कभी डच से लड़ाई हो गई तो हमको कोई ऐसी जगह ढूंढनी चाहिए जहां पास में ही हम अपनी आर्मी को खड़ी कर सकें। तो मलेशिया के पास म्यांमार लगता था। तो ब्रिटिशर्स का ये मानना था अगर हम म्यांमार को ऑक्यूपाई करके अपनी आर्मी को यहाँ खड़ी कर देंगे, कल को कभी भी अगर हमारी डच से लड़ाई होगी तो हमारी आर्मी हमारे पास ही होगी और बड़े प्यार से मलेशिया तक पहुंच जाएगी, बहुत आराम से, बहुत जल्दी। ये चौथी वजह थी कि इन्होंने इन एरिया को कैप्चर करना चाहा। पांचवी ऐसी क्या वजह थी वो मैं आपको पहले ही बता चुकी, इनको अब बड़ी मार्केट चाहिए थी क्योंकि इनके कॉम्पिटिटर्स बहुत ज़्यादा आ गए थे, ठीक है। ये वजह हम लोगों ने देखा, समझी कि क्यों इन तीन रीजन्स को अब ब्रिटिशर्स ऑक्यूपाई करने को चलेंगे। तो मैं Anglo Nepalese war की बात कर रही हूँ, आपकी बुक में भी है, आप बुक में से पढ़ सकते हैं। एंग्लो नेपालीज रिलेशन कैसे थे? देखो जो गोरखाज लोग थे उन्होंने रंजीत माला ऑफ भटगांव, ये रूलर था यहाँ का, इससे नेपाल का जो रीजन है उसको कंट्रोल कर लिया था, अपने कंट्रोल में ले लिया था 1760 में। और इन्होंने ऊपर की तरफ जाने की सोची, जैसे मान लो ये नेपाल है, नेपाल के ऊपर की तरफ जाएं तो चाइना आ जाएगा और ऊपर फिर पहाड़ी एरिया भी बहुत है, तो इन्होंने सोचा हम साउथ में चलते हैं और साउथ में हमको आसान टेरिटरी मिलेगी और हम कब्जा आराम से कर सकते हैं। इन्होंने अपनी एक्सपेंशन को स्टार्ट कर दिया, ठीक है, माउंटेन्स की दूसरी तरफ जाने लगे और साउथर्न डायरेक्शन के अंदर यानी नीचे की तरफ भारत की तरफ खुद को एक्सपेंड करने लगे। अब जब ये एक्सपेंड कर रहे थे तो धीरे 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 ब्रिटिशर्स की टेरिटरी के पास आने लगे। तो अब 1801 में क्या होता है, इंग्लिश ने गोरखपुर को, नेपाल के एक क्षेत्र गोरखपुर को अनिक्स कर लिया और गोरखा की जो बाउंड्री है वो इस गोरखपुर के बिल्कुल करीब लगती थी। तो अब होता क्या है, दोनों में लड़ाई हो जाती है।
ठीक है। और जो ये लड़ाई होती है, चार लड़ाई टोटल हुई थी गाइस, हम लोगों को इसकी बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है क्योंकि यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते हैं। टोटल चार लड़ाई हुई थी। लॉर्ड हेस्टिंग उस समय 1813 से 1833 तक था, चार लड़ाई यहाँ पे होती है। और 1816 में जो इनकी वॉर है टोटली वो एंड हो जाती है ट्रिटी ऑफ सगोली के साथ। तो मैच द कॉलम में आप लोगों से पूछ सकते हैं कि एंग्लो नेपालीज रिलेशन में कौन सी ट्रिटी किससे रिलेटेड है। तो ट्रिटी ऑफ सगोली जो है 1860 में होती है, जो ब्रिटिश और नेपाल की लड़ाई का अंत होती है। इस ट्रिटी के अकॉर्डिंग नेपाल ने ब्रिटिश रेजिडेंट को अपने नेपाल के अंदर एक्सेप्ट कर लिया। पूरे नेपाल को कभी कैप्चर नहीं किया ब्रिटिशर्स ने, ये चीज़ याद रखना, क्योंकि ये नेपाली लोग जो होते हैं ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में, 1857 के रिवोल्यूशन में ब्रिटिशर्स का साथ देंगे। ब्रिटिश रेजिडेंट बस इसको एक बफर जोन की तरह यूज़ करना चाहता था चाइना से बचने के लिए और चाइना से ट्रेड भी करने के लिए। तो ब्रिटिश रेजिडेंट ने अपना एक बंदा, अपना एक नुमाइंदा, अपना एक मैं कहूँगी रेजिडेंट नेपाल के अंदर बैठा दिया और उन्होंने उसको एक्सेप्ट कर लिया। जो डिस्ट्रिक्ट थे गढ़वाल के और कुमाऊं के, इनको ब्रिटिशर्स ने अपने हाथ में ले लिया। और तराई के बहुत सारे रीजन्स, तराई रीजन आप समझते हैं ज्योग्राफी में आपने समझा है, जो दलदली एरिया होता है बिल्कुल नीचे के पहाड़ों के बिल्कुल फुट हिल्स का, वहाँ के एरियाज को ब्रिटिशर्स ने कैप्चर कर लिया जो पहले नेपाल के अंडर आते थे। नेपाल को सिक्किम से भी अलग कर दिया, ठीक है। और बहुत सारे एडवांटेजेस ब्रिटिशर्स को हुए। क्या क्या एडवांटेजेस ब्रिटिशर्स को हो रहे हैं? ब्रिटिशर्स अब हिमालयाज तक पहुंच गए, इनको बेटर फैसिलिटी मिल गई नेपाल पे कब्जे के बाद, सेंट्रल एशिया से आराम से ट्रेड कर सकते थे ये। अब इनको हिल स्टेशंस भी मिल गए थे, शिमला, मसूरी, नैनीताल, ये एरियाज भी अब इनके अंडर आ गए थे। और ब्रिटिश इंडियन आर्मी को बहुत बड़ी संख्या में गोरखाज ने ज्वाइन किया। आपने गोरखा रेजिमेंट सुनी होगी ना, ट्रिटी ऑफ सगोली से ही इस गोरखा रेजिमेंट की शुरुआत होती है और आज भी देखोगे बहुत सारे गोरखाज जो है इंडियन आर्मी के अंदर आपको मिल जाएंगे। और इस ट्रिटी के अंदर क्या हुआ जो आपकी बुक में नहीं दिया हुआ, काली रिवर को एक बाउंड्री बना दिया नेपाल और कुमाऊं रीजन के बीच में। Gorkha will be admitted into British army, Gorkhas को ब्रिटिश आर्मी में इंक्लूड कर लिया गया और आज भी आप देखोगे गोरखा रेजिमेंट भारत के अंदर है और ट्रिटी ऑफ सुगौली से ही इनकी शुरुआत होती है। नेपाल ने ब्रिटिशर्स की मदद की थी रिवोल्ट ऑफ 1857 में। ये कहानी हम लोगों ने नेपालीज के बारे में समझी। अब हम एंग्लो बर्मीज पे आते हैं। तो पहले आप बर्मा का, म्यांमार का आप मैप देख लीजिए, क्योंकि मैप से ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। मेनली तीन वॉर एंग्लो बर्मीज वॉर होती है। पहली एंग्लो बर्मीज वॉर 1824 यानी 1824 to 1826, second Anglo Burmese war 1852 और थर्ड एंग्लो बर्मीज वॉर 1885 में। हालांकि 1857 के बाद जो ब्रिटिश क्राउन है उन्होंने कह दिया था कि अब तुम लड़ाई नहीं करोगे, किसी लैंड को ऑक्यूपाई नहीं करोगे, लड़ाई नहीं करोगे, लेकिन उसके बाद भी 1885 में आप देख रहे हो third Anglo Burmese Burmese war जो है वो होती है रानी के मना करने के बाद भी। जो गुड गवर्नेंस एक्ट आता है, मैंने पॉलिटी में समझाया है, जिसको नहीं पता वो यूट्यूब पे पॉलिटी बाय Payal Gupta निकाल सकते हो। पूरी लक्ष्मीकांत मैंने डिटेल में समझाई है, लक्ष्मीकांत तो आधार है, बहुत ज़्यादा डिटेल में मैंने उसको कवर किया है।
तो आप लोग वहां पे भी इसको समझ सकते हो। तो हमें बर्मा के मैप में क्या देखना है, देखो ये जो आपको रीजन दिख रहा है ये अराकन रीजन है, ये जो आपको रीजन दिख रहा है ये पेगू रीजन है, ये जो आपको दिख रहा है ये तेनासेरिम रीजन है। यहाँ पे आपको और अच्छे से दिखेगा। दिस वन इज जो मैंने ब्लू मार्क किया हुआ है ये है तेनासेरिम रीजन, जो मैंने पर्पल कलर का मार्क किया हुआ है ये है अराकन रीजन, और ये है आपका पेगू रीजन। ये जो रेड लाइन मैंने डिनोट की हुई है ये है इरावडी रिवर, ठीक है। इरावडी रिवर के इस तरफ को लोअर बर्मा कहते हैं और ये जो भाग है ये पूरा अपर बर्मा कहलाता है। आप यहाँ पे भी देख सकते हो, ये ब्लैक कलर का मैंने मार्क करके रखा है, ये है इरावडी रिवर आपकी, ठीक है। यहाँ पे ये मंडले है जहाँ पे, जहाँ पे इन्होंने अपना हेडक्वार्टर शिफ्ट कर लिया था ब्रिटिशर्स ने। और ये आप ये जगह देख रहे हो ना आवा, इसको याद रखना। यहाँ पे ट्रिटी होती है, ये मंडले से 72 किलोमीटर की दूरी पे है, इस एरिया को याद रखना, ठीक है। तो ये मैप आप लोगों ने देख लिया, दिमाग में बिठा लो। अब हम समझते हैं, ये जो आप पूरा रीजन देख रहे हो ये पूरा रीजन लोअर बर्मा है और ये वाला पूरा रीजन जो है ये अपर बर्मा है, ठीक है, ये पूरा अपर बर्मा है। अब हम समझते हैं, हमने ये तो देख ही लिया कि क्यों कैप्चर करना चाह रहे हैं वो म्यांमार को, वो तो देख चुके हैं ना हम लोग, मैंने पहले ही बताया आपको पांच सात पॉइंट। अब हम देखते हैं कैसे कैप्चर किया। देखो 1824 में हम फर्स्ट Anglo Burmese war की बात कर रहे हैं। 1824 में मिन डायनेस्टी, अच्छा ये मिन डायनेस्टी कहाँ थी ये देखना। ये जो आपका पेगू रीजन है, ये पेगू रीजन आप यहाँ देखो, दिस ग्रीन वन, ये पेगू रीजन जो है यहाँ पे मिन डायनेस्टी रहती है, ठीक है। इस मिन डायनेस्टी ने मणिपुर और असम को कैप्चर कर लिया और इनका अब नेक्स्ट टारगेट जो था, ये भी एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी अपना रहे थे, इनका नेक्स्ट टारगेट था कि अब हम बंगाल को कैप्चर करेंगे। अब आपको पता है बंगाल के अंदर तो ब्रिटिशर्स के बहुत बड़े सेंटर थे, बहुत ज़्यादा रेवेन्यू वो वहां से कमा रहे थे, वो कैसे बर्दाश्त करें कि कोई मिन डायनेस्टी के लोग आके वहां पे कब्जा कर ले। अब क्या करते हैं, ब्रिटिश रिटेलिएट करते हैं, ब्रिटिश कब्जा, ब्रिटिश बदला लेते हैं। यानी कि मिन डायनेस्टी से असम को जीत लिया, मणिपुर को जीत लिया और मिन डायनेस्टी को हरा दिया फर्स्ट Anglo Burmese war के अंदर, जो 1824 से 1826 में होती है। ये वॉर की जो अंत है वो ट्रिटी ऑफ यंदाबो से होती है। ये ट्रिटी जो होती है ये आवा के अंदर होती है। आवा मैंने बताया ना आपको, याद रखना है, मंडले के पास ये जो आवा रीजन है यहाँ पे ये ट्रिटी ऑफ यंडाबो होती है। इसके अंदर क्या कहा गया कि आप हमको वॉर आइडेमनिटी दो, एक करोड़ रुपया, एक करोड़ रुपया मिन डायनेस्टी से यानी म्यांमार से ले लिया ब्रिटिशर्स ने। और इनके जो कोस्टल प्रोविंस थे आराकन के और तेनासेरिम के, इनके ऊपर कब्जा कर लिया। देखो कौन है, ये है आराकन, यहाँ पे आपके रोहिंग्या मुस्लिम है आज के टाइम पे। और ये वाला जो रीजन है इसके ऊपर कब्जा कर लिया। देखना ये पर्पल वन इसके ऊपर कब्जा कर लिया, एंड दिस ये वाला जो मैं मार्क कर रही हूँ अभी स्काई ब्लू कलर का जो है, इस वाले रीजन के ऊपर कब्जा कर लिया। यानी दो बड़े कोस्टल एरिया ब्रिटिशर्स ने अपने अंडर ले लिए। पेगू अभी भी इनके अंडर नहीं आया था, ठीक है।
इन्होंने असम के ऊपर, कचार हिल्स के ऊपर और जैंतिया रीजन के ऊपर कब्जा कर लिया ब्रिटिशर्स ने। मणिपुर को एक इंडिपेंडेंट स्टेट घोषित कर दिया। कमर्शियल ट्रिटी जो थी, ये बिल्कुल कमर्शियल ट्रिटी ब्रिटेन के साथ नेगोशिएट हो रही थी। जो म्यांमार के लोग थे, यानी अराकन रीजन के जो लोग थे, या मैं कहूँ तैनासेरिम रीजन के जो लोग थे मिन डायनेस्टी के, उन्होंने ब्रिटिश रेजिडेंट को आवा के ऊपर एक्सेप्ट कर लिया कि ठीक है, आवा जो हमारी मेन टेरिटरी है वहां पे हम आपके ब्रिटिश रेजिडेंट को एक्सेप्ट करते हैं। ठीक है, अब देखना अराकन को कैप्चर करने के बाद ये क्या करते हैं, इस वाले रीजन को कैप्चर करने के बाद जो ये ब्रिटिशर्स लोग हैं ये क्या करेंगे, इस वाले रीजन को, पर्पल कलर के रीजन को कैप्चर करने के बाद बांग्लादेश के अंदर जो मुस्लिम्स थे उनको यहाँ पे ट्रांसफर कर देते हैं। ठीक है, और यही मुस्लिम आज के टाइम पे आप देख रहे हो रोहिंग्याज मुस्लिम के नाम से फेमस है और इनका विवाद चल रहा है। बांग्लादेश से इनको इस अराकन रीजन के अंदर भेज दिया था ब्रिटिशर्स ने। ठीक है, ये पहली Anglo Burmese war थी जो ट्रिटी ऑफ यंडाबू के साथ खत्म होती है। 1826 में ट्रिटी ऑफ यंडाबू होती है। सेकेंड Anglo Burmese war 1852 से 1853, यहाँ पे गवर्नर जनरल थे लॉर्ड डलहौजी। इस समय लॉर्ड डलहौजी है भारत में। ये वो समय है एस्पिरेंट्स 1853 जब भारत के अंदर ट्रेन चलने वाली थी, यानी ट्रांसपोर्टेशन पे खर्चा हो रहा था, इनको बहुत सारा टिम्बर चाहिए था। आप ना ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी सबको मैच करोगे ना, स्ट्रेटेजी, इन सबको मैच करोगे तो एक बहुत खूबसूरत सा आंसर आपको पता लगेगा। और कोई भी बात है हिस्ट्री के अंदर हर चीज़ के पीछे वजह है, लड़ाई हो रही है तो कुछ तो यहाँ पे उनको फायदा दिख रहा होगा ना कि लड़ाई हो रही है। तो यहाँ पे क्या रीजन है, फर्स्ट ट्रेन जो है वो चलने वाली है भारत की, और इस फर्स्ट ट्रेन के लिए ये लकड़ी के हम लोगों को ट्रैक्स बनाने थे, टिम्बर बहुत ज़्यादा चाहिए थे ब्रिटिशर्स को, और बहुत बढ़िया टिम्बर म्यांमार में मिलती थी। और दूसरा, लॉर्ड डलहौजी की पॉलिसी एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी थी, इंपीरियलिस्ट पॉलिसी थी। लॉर्ड डलहौजी ने क्या कहा कि अब हम सिर्फ इन दो रीजन्स को कैप्चर नहीं करेंगे, मतलब एरकम और टेनासेरिम रीजन पहले ही इनके अंडर था। अब लॉर्ड डलहौजी क्या कह रहे हैं, पूरे लोअर बर्मा के ऊपर, पूरे लोअर बर्मा के ऊपर अब हमको कैप्चर करना है, यानी पेगू के ऊपर भी अब ये अटैक कर देंगे और पेगू को भी अपने अंडर ले लेंगे सेकेंड Anglo Burmese war में। लेकिन अपर बर्मा अभी भी इनके हाथ से बाहर है। अब थर्ड बर्मा वॉर होएगी 1885 में। जो अपर बर्मा था वहां पे अब किंग भिंडान रहते थे। किंग भिंडान की डेथ के बाद उनके जो बेटे हैं थिबाओ, ये थ्रोन पे आ जाते हैं। अपर बर्मा की बात कर रही हूं मैं। जो ये थिबाओ थे ये बहुत ज्यादा एग्रेसिव थे, ब्रिटिशर्स की तरफ इनका रुख अच्छा नहीं था। अब लोअर बर्मा के अंदर मैंने आपको क्या बताया, इन्होंने अपना रेजिडेंट बिठा रखा है, ब्रिटिशर्स ने लोअर बर्मा में अपना रेजिडेंट बिठा रखा है। अब ये लोअर बर्मा के साथ यानी इन ब्रिटिश रेजिडेंट के साथ एक स्टेप मदरली यानी सौतेली माँ वाला बर्ताव, मतलब इनका बर्ताव अच्छा नहीं था। और दूसरी तरफ जो ये फ्रेंच लोग थे, फ्रांस के जो लोग थे, वो भी ये चाह रहे थे कि हम भी मंडला से और फ्रेंच टेरिटरी तक एक रेल लिंक बना लें।
यानी अब ब्रिटिशर्स और फ्रेंच दोनों ही एक जगह पे फोकस किए हुए हैं। ये फ्रांस वाले ब्रिटिशर्स कभी नहीं चाहते थे कोई और पावर भारत में सक्सेस ले, और ये ब्रिटिशर्स और फ्रांस की ऑलरेडी नाइजर के अंदर, इजिप्ट के अंदर, मेडागास्कर के अंदर लड़ाई चल रही थी। अब ये फ्रांस के लोग यहाँ पे भी आने की बात कर रहे हैं, बर्मा के अंदर भी। तो ब्रिटिशर्स ने ये सोचा इस समय थर्ड बर्मीज वॉर में लॉर्ड डफरिन जो है वो भारत में है। डफरिन ने क्या सोचा कि मैं पूरे ही बर्मा को अपने अंडर ले लेता हूँ, लोअर बर्मा, अपर बर्मा, पूरे ही बर्मा को अपने अंडर ले लेता हूँ और फ्रेंच को यहाँ नहीं आने दूंगा। तो डफरिन ने क्या ऑर्डर दिए 1885 में कि पूरे बर्मा के ऊपर अटैक कर दो, पूरे बर्मा पे अटैक कर दो। British had to face a strong guerrilla uprising in the whole of Burma soon after nationalist movement of the First World War. अब पूरे बर्मा के ऊपर 1885 के अंदर कब्जा हो जाता है, यानी कि ये पूरा रीजन, चाहे वो आपका लोअर बर्मा हो चाहे वो अपर बर्मा हो, अब ये वाला रीजन भी थर्ड Anglo Burmese war से ब्रिटिशर्स के अंडर आ गया था। फिर क्या होता है, 1935 के अन-, 1935 तक जो बर्मा है और जो ब्रिटिश भारत है वो एक ही तरीके से रहते हैं, लेकिन 1935 में म्यांमार को बर्मा को सेपरेट कर दिया था, ठीक है, इंडिया से, ब्रिटिश इंडिया से सेपरेट कर दिया था, क्योंकि जो ये बर्मीज नेशनलिस्ट थे ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ हाथ मिला रहे थे। तो ब्रिटिशर्स ने ये सोचा बर्मीज भी मिल जाएंगे, भारतीय भी मिल जाएंगे, तो हमारे खिलाफ एक बहुत बड़ी लड़ाई हो सकती है, तो क्यों ना मैं बर्मीज नेशनलिस्ट को अलग कर दूं। तो बर्मा को भारत से 1935 में अलग कर दिया था। लेकिन फाइनली 4 जनवरी 1948, फोर्थ ऑफ जनवरी 1948 को यू सैंग सैन के अध्यक्षता में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद 1948 में जो बर्मा है वो खुद को इंडिपेंडेंट घोषित करता है और वो भारत से बिल्कुल अलग म्यांमार एक देश बना जो भारत की एक नेबरिंग कंट्री है। ये पूरा Anglo Burmese war हम लोगों ने पढ़ा, ये पूरा हमने Anglo Nepalese war पढ़ा, सिंध का और मैं अफगान का पहले ही आपको बता चुकी हूँ। और यहाँ पे हमारा चैप्टर नंबर 5 जो है वो कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट सेशन में हम चैप्टर नंबर 6 करेंगे। जो भी एस्पिरेंट्स नए हैं वो मेरा यू टेलीग्राम का channel UPSC with Payal Gupta, UPSC with Payal Gupta को ज्वाइन कर सकते हैं सारी अपडेट्स के लिए। टेलीग्राम पे ये मेरा चैनल है। और दूसरा, अगर आप फेसबुक पे मुझे फॉलो करना चाहते हो तो जीएस विद Payal Gupta ये मेरा पेज है, जीएस विद Payal Gupta. जो एस्पिरेंट्स नहीं जानते मुझे, हो सकता है बहुत सारे ऐसे हैं जो पहली बार मेरी क्लास को ले रहे हैं। मैं इकोनॉमी को बहुत कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से कवर करवा चुकी हूँ। आपको सिर्फ यूट्यूब पे लिखना है Payal Gupta इकोनॉमी, ठीक है, Payal Gupta इकोनॉमी। मैंने श्रीराम आईएएस के नोट्स को डिटेल में डिस्कस करवाया है और रिसेंट एक और प्लेलिस्ट बनाई है मास्टरिंग इकोनॉमी के नाम से। आपको सिर्फ टाइप करना है यूट्यूब पे।
दूसरा, मैं कंप्लीट पॉलिटी करवा चुकी हूँ लक्ष्मीकांत, बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव वे में मैंने इसको कराया है और लक्ष्मीकांत के अंदर जो बातें नहीं हैं वो बेयर एक्ट के साथ मिला के मैंने इसको समझाया हुआ है। फिर मैंने एनवायरनमेंट शंकर आईएएस कंप्लीट किया हुआ है। आपको सिर्फ यूट्यूब पे लिखना है environment by Payal Gupta, economy by Payal Gupta, polity by Payal Gupta, आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। एनवायरनमेंट मैंने इसके अंदर पूरी शंकर आईएएस की जो आपकी बुक है वो कंप्लीट की हुई है। अब मेरा टारगेट स्पेक्ट्रम है, बहुत जल्दी ये भी हम कवर कर लेंगे स्पेक्ट्रम को, ठीक है। आप लोग UPSC With Payal Gupta ये टेलीग्राम के चैनल को अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आपको इनकी प्लेलिस्ट वैसे ही वहाँ पे मिल जाएगी। मैंने पूरी प्लेलिस्ट वहाँ पे शेयर की हुई है। अगर आपको अच्छी लगी है ये वीडियो, मेरा डिटेल्ड मैनर में समझाना, मैप के माध्यम से समझाना आपको अच्छा लगा हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thank you so much, take care, bye.